क्या Yamaha RX 135 अभी भी स्टॉक में है?
ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है।
जिगव्हील्स पर Yamaha RX 135 की कीमत, तस्वीर, विवरण और माइल्स। RX 135 खरीदने से पहले अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न पढ़ें। Yamaha RX 135 अब उत्पादन में नहीं है और इसे खरीदा नहीं जा सकता। हम आपको सलाह देते हैं कि स्पेयर पार्ट्स की उपलब्धता और लागत के बारे में पूछताछ करने के लिए निकटतम अधिकृत सेवा दुकान से संपर्क करें। लिंक पर क्लिक करने के बाद आप जिस शहर में जाना चाहते हैं, उसे चुनें। क्यों? RX 135 प्रसिद्ध क्यों है? Indonesia में नवीनतम मॉडल RX 135 के निकास प्रणाली में एक उत्प्रेरक कन्वर्टर शामिल किया गया था, जिससे यह Euro 2 मानकों का अनुपालन करने में सक्षम हो गया। Yamaha RX King, जिसका निर्माण उन्नीस सौ तिरासी और January 2009 के बीच Indonesia में किया गया था, विशेष रूप से दो स्ट्रोक वर्गों में एक प्रसिद्ध मोटरसाइकिल बन गई है। RX 135 की अधिकतम गति क्या है? उच्च गति और माइलेज। Yamaha RX 135 का अनुमानित माइलेज 25 से 35 किमी लीटर है। 135 सीसी मोटरबाइक की शून्य से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ने में 16 सेकंड की परफॉर्मेंस रेटिंग है। यामाहा का दावा है कि RX 135 की टॉप स्पीड 110 किलोमीटर प्रति घंटा है। सबसे अच्छी RX bike कौन सी है? जो लोग RX मोटरसाइकिलों से अपरिचित हैं, वे आमतौर पर मानते हैं कि 100 135 से बेहतर है क्योंकि 100 135 की तुलना में अधिक तेजी से गति करता है, फिर भी इसका शीर्ष अंत बेहतर होता है। इसलिए 100 कुल मिलाकर 135 चार गति से बेहतर लगता है। एक 135 पाँच स्पीड संस्करण में नाश्ता RX 100 पर मिलेगा। क्या मैं RX 135 पर लंबी यात्रा कर सकता हूँ? हाँ, RX 135 निस्संदेह विस्तारित सवारी के लिए आदर्श बाइक है। हालांकि चूंकि ये बाइक छोटी दैनिक यात्राओं के लिए कैजुअल स्पोर्ट बाइक हैं, इसलिए आप इन्हें लंबी यात्राओं पर क्रूजर की तरह नहीं चला सकते। मूलतः आपको अधिक सांत्वना नहीं मिलती। हालांकि RX 135 वास्तव में आपको लंबी यात्रा पर जाने की अनुमति देता है। बेहतर RX 135 या RX 100 कौन सा है? कौन सा श्रेष्ठ है? यामाहा से RX 100 या RX 135? Quora 100 और 135 चार स्पीड मॉडल की तुलना करते समय Yamaha RX 100 बेहतर मॉडल है। जब भी आपको कोई पांच स्पीड दिखे तो उसे पकड़ लें, क्योंकि वे बेहद दुर्लभ हैं और कुल मिलाकर 100 और 135 चार स्पीड से बेहतर हैं। RXZ और 135 चार की गति उत्कृष्ट नहीं है। घटिया प्रदर्शन, कम माइलेज और 100 पर वापस ध्वनि प्रदान करता है।
आर एक्स एक सौ पैंतीस कितने बजे समाप्त हुआ? हालांकि Yamaha RX 135 का उत्पादन 2005 में रोक दिया गया था, दो स्ट्रोक मोटरसाइकिलों में से सात, जो सड़क रेसर्स और बाइक उत्साही लोगों द्वारा बहुत पसंद की जाती हैं, हाल ही में बेंगलोर में एक डीलर द्वारा नीलामी के लिए रखी गई थी। 2005 में राष्ट्रीय सरकार द्वारा लगाए गए सख्त नियमों के परिणामस्वरूप Yamaha RX 135 का उत्पादन बंद हो गया। क्या RX 135 एक अच्छी बाइक है? रेसिंग Yamaha RX 135 वाहन बाइक शानदार स्थिति में है और इसमें बिल्कुल नए टायर, समय और अन्य उपकरण हैं। इसके इंजन को मजबूत और मजबूत बनाने के लिए हाल ही में इसकी मरम्मत की गई है। इसका हस्तनिर्मित साइलेंसर बेहतर प्रदर्शन और तेज, अधिक आक्रामक ध्वनि प्रदान करता है। क्या RX 135 एक अच्छी बाइक है? RX 135 racing Yamaha RX bike का आविष्कार किसने किया था? यामाहा मोटर कंपनी ने Yamaha RX 100 को डिजाइन किया। यह एक लोकप्रिय टू स्ट्रोक मोटरसाइकिल थी जिसका निर्माण 1985 और 1996 के बीच किया गया था। एस्कॉर्ट्स लिमिटेड और यामाहा मोटर कॉर्प ने सहयोग किया था। कितना RX 135 वायुदाब है? RX 135 का उचित वायुदाब क्या है? फिलहाल आगे और पीछे क्रमशः 26 और 36 PSI तक भरे हुए हैं। क्या मैं RX 135 पर लंबी यात्रा कर सकता हूं? हाँ, RX 135 निस्संदेह विस्तारित सवारी के लिए आदर्श बाइक है। हालांकि चूंकि ये बाइक छोटी दैनिक यात्राओं के लिए कैजुअल स्पोर्ट बाइक हैं, इसलिए आप इन्हें लंबी यात्राओं पर क्रूजर की तरह नहीं चला सकते। मूलतः आपको अधिक सांत्वना नहीं मिलती। हालांकि RX 135 वास्तव में आपको लंबी यात्रा पर जाने की अनुमति देता है।